It's not a game, it's a rage thing.
दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे bitcoin का मोमेंट की आने वाले इन तीन महीनों में bitcoin का जो मोमेंट है वो अप की तरफ रहेगा या फिर डाउन। जैसा कि अपने वीडियो में बार बार बताता हूं, अगर bitcoin का हेल्थ अच्छा है, bitcoin pump करता है, तो मार्केट में जितनी भी अल्ट कॉइन है ये हमें हमेशा प्रॉफिट देती रहेंगी। और आज के इस वीडियो में कुछ ऐसे रिसेंट अपडेट्स दिखाऊंगा जिसको देख के आपको लग सकता है कि crypto मार्केट फिर से हमें अच्छा खासा प्रॉफिट दे सकता है। फिलहाल आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि पूरा ग्रीन हो रखा है, bitcoin में अच्छा खासा पंप मिला है और प्लस Doge कॉइन में आप देख सकते हैं तगड़ा पंप दिया है। Doge कॉइन का क्या पंप का रीजन है वो हम वीडियो में जानेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं bitcoin का। देखिए bitcoin का जो मैंने चार्ट आपको दिया था उस चार्ट को आप देखेंगे, जो मैंने डी का सपोर्ट बनाया है वो फेल नहीं हो रहा है। यहां पे आप देखेंगे इस सपोर्ट पे आके तीन बार, यहां पे आप देख सकते हैं तीन बार इस सपोर्ट पे आके इससे नीचे नहीं गया। तो ये जो सपोर्ट रहा है स्ट्रॉन्ग सपोर्ट रहा है इस मेरे चार्ट का। यहाँ पे आप देख सकते हैं इस सपोर्ट के आने के बाद कल की वीडियो में मैंने बोला था कि bitcoin बुल और बेयर दोनों में फंसा है, लेकिन ज्यादातर जहां उम्मीद है कि मार्केट अच्छा अपडेट आएगा, bitcoin हमें अच्छा प्रॉफिट देगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं bitcoin में इस सपोर्ट पे आने के बाद यहाँ पे एक हमें पंप देखने को मिला है। ये जो पंप है आप देख सकते हैं, इस पंप यहाँ पे करीब ये 3.65% का प्रॉफिट हमें देखे गया है। और ऐसे में जब bitcoin में एक पंप आया है तो सारी अल्ट कॉइन आपको दे यहाँ पे ग्रीन देखने को मिल रही हैं। अब यहाँ पे बात करूँ इस चार्ट का, तो ये जो चार्ट है मैंने बनाया है वन मंथ के लिए, तो आप इस चार्ट को वन मंथ के लिए फॉलो करेंगे। आने वाला जो थर्टी डेज है ये इंपॉर्टेंट होगा जब ये पंप हमें मिलेगा। अपनी इस वीडियो में मैंने बार बार बोला है, हो सकता है थोड़ा सा पंप आके यहाँ पे इसे एक रिजेक्शन देखने को मिले, लेकिन वापस से एक बड़ा पंप हमें देखने को मिलेगा। ये जो ई का रेजिस्टेंस लेवल है इस पे हम नजर बना के बैठेंगे। तो ये चार्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो लोग trading करते हैं इस चार्ट को जरूर फॉलो कीजिएगा। तो दोस्तों bitcoin का प्राइस जैसे ही ई की तरफ पहुंच जाएगा, जो कि फिफ्टी के है, ये एक रेजिस्टेंस लेवल मैंने माना है, इसको अगर क्रॉस कर देता है तो यहाँ पे एक नया चार्ट बनेगा। प्लस यहाँ पे बता दूं ये वन मंथ का है, अगर हम प्लस दो महीने और ऐड करें थ्री मंथ का हम जानेंगे bitcoin का मोमेंट क्या रहेगा। अगर हम चार्ट को फॉलो करते हैं तो यहाँ पे लगता है bitcoin का परफॉर्मेंस अच्छा रहेगा, लेकिन अगर हम टोटल तीन मंथ का देखें, क्योंकि तीन मंथ में लोग अच्छा खासा प्रॉफिट बना सकते हैं। अगर हम तीन महीने का टोटल देखते हैं प्राइस प्रेडिक्शन की bitcoin का क्या अपडेट रहेगा, तो यहाँ पे हम रिसेंट न्यूज पे नजर डालेंगे। पहला तो ये है, ये जो सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक है वहाँ पे crypto को रेगुलेट किया गया है, वहाँ पे crypto को as a legal tender pass कर दिया गया है। तो ये जो ये पूरे हफ्ते का सबसे बड़ा न्यूज़ रहा है, तो crypto में एक अच्छा खासा ग्रोथ देखने को मिला है। तो काफ़ी सारी कंट्री जो है वो crypto को अडॉप्ट कर रही है। तो ये न्यूज़ देखने के बाद इंडिया, क्योंकि अब यहाँ पे रिसर्च कर रहा है, वो भी देख रहा है बाकी कंट्री का क्या रिस्पॉन्स आ रहा है, लेकिन धीरे धीरे हम देख रहे हैं बहुत सारी कंट्री अब crypto को अडॉप्ट कर रही है। दुबई की बात करें तो दुबई crypto का हब बन चुका था। अब अफ्रीका की बात करें, जो सेंट्रल अफ्रीका है वो यहाँ पे crypto को अडॉप्ट कर चुका है और ये अब तक की सबसे बड़ी न्यूज़ थी। bitcoin में भी अच्छा यहाँ पे एक पंप देखने को मिला। अब जो दूसरा सबसे बड़ा न्यूज़ है, 3.6 मिलियन जो अमेरिकन हैं वो crypto का यूज कर रहे हैं परचेस के लिए यहाँ पे वो पे कर रहे हैं cryptocurrency का। तो यहाँ पे अगर बात करें, देखिए अमेरिका भी एक तरीके का crypto का हब रहा है, हमेशा cryptocurrency को सपोर्ट करता रहा है। प्लस यहाँ पे जो वॉल्यूम है वो लगातार बढ़ता रहा है। तो ऐसे में crypto का फ्यूचर फिर से हमें ब्राइट देखने को मिल रहा है। काफ़ी टाइम से मार्केट जो है बुरी स्थिति में था और हमें अच्छा खासा यहाँ पे आप देख सकते हैं डाउन देखने को मिल रहा था। लेकिन bitcoin अगर फिफ्टी के को क्रॉस कर देगा तो समझिए आप जो पिछला टाइम हमने अक्टूबर में देखा था वापस से ऐसा हमें माहौल देखने को मिलेगा। सारी अल्ट्स कॉइन हमें दबा के प्रॉफिट देंगी वापस से। तो इस मौके को मत जाने दीजिएगा। जो भी cryptocurrency आपको बेहतरीन लगता है आप उसमें इन्वेस्टमेंट जरूर कीजिएगा। अब यहाँ पे इस हफ्ते जो तीसरी सबसे बड़ी अपडेट आई है जिससे कि लगता है कि crypto का फ्यूचर एकदम ब्राइट है, जो क्रैकन है सबसे बड़ी एक्सचेंज वो मानी जाती है, अबू धाबी में उसको लाइसेंस मिल गया है ऑपरेट करने के लिए। तो ये जो crypto एक्सचेंज है और लगातार अगर हम वजीरेक्स की बात करें, वजीरेक्स भी वहां से ऑपरेट करेगा। तो crypto हब जो है दुबई बन चुका है, वहां पे बड़े-बड़े एक्सचेंज अपना मेन ऑफिस ओपन कर रहे हैं। तो ऐसे में जितनी भी cryptocurrency के बड़ी कंपनियां हैं वो अब दुबई से ऑपरेट करेंगी, तो उन्हें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने फ्यूचर में। क्योंकि मान लीजिए चाइना में क्या हुआ था कि उन्हें बैन कर दिया गया, फिर रशिया में उन्हें बैन कर दिया गया, तो इस तरीके क्या है बहुत सारी कंपनियों को प्रॉब्लम होती थी। लेकिन अब crypto हब बन चुका है पूरी तरीके से, वहाँ की गवर्नमेंट उनको सपोर्ट कर रही है, तो यहाँ पे फ्यूचर में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाला। रशिया ने बैन किया था, फिर बैन हटा दिया, चाइना ने बैन किया, वापस से फ्यूचर में पता चलेगा चाइना ने cryptocurrency बैन हटा दिया है। इंडिया की बात करें, इंडिया भी इसे रेगुलेट कर देगा। फ्यूचर में सभी crypto को अडॉप्ट कर लेंगे। तो मेन आता है बीच में जो थोड़ा सा प्रॉब्लम आ जाता है कि हम इसे बैन करेंगे या फिर टैक्स लगा देंगे, इस तरीके से कंपनियों को थोड़ा लॉस देखने को मिलता है, इसीलिए उन्हें पूरी आज़ादी चाहिए, इसीलिए वो दुबई की तरफ शिफ्ट कर रहे हैं। तो ये एक बहुत ही अच्छी न्यूज़ है कि अब अब जो कंपनियां हैं crypto जितने एक्सचेंज हैं और कितनी crypto कंपनियां हैं वो फ्री होकर काम कर पाएंगे। इससे क्या crypto में हमें अच्छा फ्यूचर देखने को मिलता है। तो आने वाला तीन महीना का ये जो चार महीना पाँच महीने या फिर जो फ्यूचर है बहुत ही ब्राइट होने वाला है। फिलहाल इस चार्ट की बात करें, इस चार्ट को अगर एक महीने की बात करें, इस एक महीने में ये जो थर्टी डेज है काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। इसमें एक पंप में मिलेगा, तो पंप के बाद हम एक नया रेजिस्टेंस लेवल बनाएंगे, वो करीब 48 के या फिर 50 के का होगा। तो सोचिए एक हमें पंप मिला, फिर एक और पंप मिलेगा, तो इससे ये साबित होता है कि आने वाले इस तीन महीने में हमें एक बड़ा पंप और देखने को मिलेगा। तो अब ऐसा टाइम आ गया है कि जितनी भी cryptocurrency है आपको अच्छा खासा प्रॉफिट देंगे। बहुत सारे लोग काफी टाइम से लॉस में जो चल रहे थे, अब उनका लॉस रिकवर होने का टाइम आ रहा है। ये जो तीन चार महीने हैं ये काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है cryptocurrency मार्केट के लिए। अब अगर बात करें जैसे कि हमारे यहाँ इंडिया में दिवाली मनाई जाती है, होली मनाई जाती है, वैसे cryptocurrency में एक फेस्टिवल मनाया जा रहा है, क्योंकि cryptocurrency का जो मेन सपोर्टर है, अगर इलॉन मस्क की बात करें, उन्होंने इस हफ्ते सबसे बड़ी न्यूज़ दी है, उन्होंने ट्विटर को बाय कर लिया है। अब यहाँ पे इलॉन मस्क ने ट्विटर को 44 बिलियन यूएसडी डॉलर में बाय किया है। अब यहाँ पे ये सबसे बड़ा टर्निंग पॉइंट रहा है cryptocurrency मार्केट में, क्योंकि इलॉन मस्क को काफ़ी लोग सीरियसली नहीं ले रहे थे, ट्विटर पे भी उतना सपोर्ट नहीं हो रहा था। एक टाइम पे सपोर्ट हुआ था, लेकिन बार बार जब ट्वीट आ रहा था तो उनको लग रहा था कि इलॉन मस्क ऐसे ही ट्वीट कर रहे हैं ना डॉज कॉइन में बड़ा पंप देखने को मिल रहा था ना अदर cryptocurrency में। डॉज कॉइन को भी बार बार ट्वीट करने के बाद भी एक बड़ा पंप नहीं देखने को मिला था। जैसे कि मैंने बोला अगर इलॉन मस्क का बड़ा कोई मूव होगा तो डॉज कॉइन में एक बड़ा पंप हमें देखने को मिलेगा। फिलहाल इलॉन मस्क हमेशा cryptocurrency को सपोर्ट करते आए थे। अब मार्केट में जब उन्होंने ट्विटर को ही बाय कर लिया, मैं बता रहा हूँ जब उन्होंने ट्विटर को ही बाय कर लिया तो पूरे cryptocurrency मार्केट में जितनी भी ट्रेडर्स हैं उनको एक सपोर्ट देखने को मिला कि हाँ हमारे ऊपर भी कोई है। और यहाँ पे आप देखेंगे जब उन्होंने ट्विटर को बाय किया है तो डॉज कॉइन में एक अच्छा खासा पंप हमें देखने को मिला है, मैसिव बोल सकता हूँ, मैसिव पंप हमें देखने को मिला है डॉज कॉइन में। अब अगर हम बात करें cryptocurrency मार्केट में एक समझिए एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट मिल गया है, तो यहाँ पे जितनी भी अल्ट कॉइन है वो हमेशा प्रॉफिट देती रहेंगी और जितने भी बड़े बड़े प्रोजेक्ट हैं अदर हैं उनको भी सपोर्ट मिला है, उनको भी थोड़ा सा लगता है कि मार्केट में अभी और चांस है हमें ग्रो करने का। तो ऐसे में मैं बोलूँगा वापस से एक टाइम लौट के आने वाला है जिससे कि cryptocurrency मार्केट में आपको अच्छा खासा प्रॉफिट देखने को मिलेगा। तो मैंने ये जो चार मेन पॉइंट बताए हैं ये काफी टर्निंग पॉइंट होगा cryptocurrency मार्केट के लिए, और इसी हफ्ते ये चारों बड़े पॉइंट का अपडेट भी आया है और इसी हफ्ते ये सारे न्यूज आए हैं। तो इसका मतलब अब आपको दबा के प्रॉफिट मिलने वाला है cryptocurrency मार्केट में। आप कमेंट करके बताइएगा आप क्या सोचते हैं। आप ये भी कमेंट कीजिएगा कि इलॉन मस्क ने क्या सही किया है ट्विटर को बाय करके कि नहीं, और आपने अगर डॉज कॉइन में इन्वेस्टमेंट किया है तो आप कमेंट करके बताइएगा ताकि सबको लगे कि हाँ आप अभी प्रॉफिट में चल रहे हैं। अगर आप लॉस में हैं तो बताइएगा कितना लॉस में है। आपका कमेंट हेल्प करेगा उन लोगों के लिए जिन्होंने डॉज कॉइन में इन्वेस्टमेंट किया है। प्लस यहाँ पे मैंने अपने यूट्यूब चैनल पे मीम कॉइन के बारे में बताया था, मैंने डॉज और शिबा को बताया था कि अच्छा प्रोजेक्ट है, और मैंने बेबी डॉज के बारे में भी बताया था कि फ्यूचर में ये भी प्रॉफिट दे सकता है। तो आप ये वीडियो देख सकते हैं जहाँ पर मैंने टॉप थ्री मीम कॉइन के बारे में बताया था। प्लस आज की इस वीडियो में जो मैंने इस चार्ट के बारे में बताया है बताइएगा, मैंने टेलीग्राम पे पहले ही इस चार्ट को पोस्ट कर दिया था। जब ये चार्ट यहाँ पे था तो मैंने ही बता दिया था इस चार्ट पे बने रहिएगा। जी जो डी का सपोर्ट है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एक बड़ा पंप हमें देखने को मिलेगा। फिलहाल एक पंप हमें देखने को मिला तो सारी cryptocurrency में एक हमें ग्रीन देखने को मिल रही है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मार्केट पूरा ग्रीन हो रखा है। तो जो भी मैं चार्ट ला रहा हूँ एकदम सही तरीके से वो चार्ट वर्क कर रही है। तो फिलहाल आज की इस वीडियो में इतना ही है। आप कमेंट करके बताइएगा ये वीडियो कैसा लगा। तो फिलहाल आऊँगा दोस्तों नए वीडियो में किसी बहुत बेहतरीन टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।